ओम शांति। बाप दादा मधुबन। आज की मधुर मुरली बारह बारह दो हजार चौबीस। मीठे बच्चे, यह पढ़ाई जो बाप पढ़ाते हैं, इसमें अथाह कमाई है, इसलिए पढ़ाई अच्छी रीति पढ़ते रहो, लिंक कभी न टूटे। प्रश्न, जो विनाश काले विपरीत बुद्धि हैं, उन्हें तुम्हारी किस बात पर हँसी आती है? उत्तर, तुम जब कहते हो अभी विनाश काल नजदीक है तो उन्हें हँसी आती है। तुम जानते हो बाप यहाँ बैठे तो नहीं रहेंगे। बाप की ड्यूटी है पावन बनाना। जब पावन बन जाएँगे तो यह पुरानी दुनिया विनाश होगी, नई आएगी। यह लड़ाई है ही विनाश के लिए। तुम देवता बनते हो तो इस कलयुगी छी छी सृष्टि पर आ नहीं सकते। ओम शांति। रूहानी बाप बैठ रूहानी बच्चों को समझाते हैं। बच्चे समझते हैं हम बहुत बेसमझ बन गए थे, माया रावण ने बेसमझ बना दिया था। यह भी बच्चे समझते हैं कि बाप को जरूर आना ही है। आज की मुरली से मुख्य दस पॉइंट। पहली पॉइंट, ब्रह्मा द्वारा नई दुनिया की स्थापना कराते हैं। यह भी बच्चे जानते हैं हमारी जो नई दुनिया है जो हम स्थापन कर रहे हैं, इसका नाम है ही देवी देवताओं की दुनिया। दूसरी पॉइंट, अभी तुम बच्चे स्मृति में आए हो कि बरोबर हम देवी देवता थे। निशानियां भी हैं, इस्लामी, बौद्धिक, क्रिश्चियन आदि सबकी अपनी अपनी निशानी है। तीसरी पॉइंट, बाप कहते हैं विनाश काले विपरीत बुद्धि और विनाश काले प्रीत बुद्धि। विनाश तो इस समय होना ही है। बाप आते भी हैं संगम युग पर। चौथी पॉइंट, तुमको अभी बाप पढ़ा रहे हैं, कितनी ऊंच पढ़ाई है। पढ़ने वाले बहुत जन्मों के अंत में बिल्कुल ही तमो प्रधान है। मैं तो सदैव सतो प्रधान ही हूँ। पांचवी पॉइंट, बाप कहते हैं मैं तुम बच्चों का ओबीडेंट सर्वेंट बनकर आया हूँ। विचार करो हम कितने छी छी बन गए हैं। बाबा ही हमको वाह वाह बनाते हैं।
छठवीं पॉइंट, बाप से प्रीत बुद्धि है, कौरव उनको कहा जाता। बाप से विपरीत बुद्धि अक्षर तो बहुत अच्छे अच्छे समझने लायक हैं। सातवीं पॉइंट, अभी है संगम युग, तुम बच्चे जानते हो, नई दुनिया की स्थापना हो रही है, बुद्धि से काम लेना है। अभी दुनिया कितनी बड़ी है। आठवीं पॉइंट, तुम रूप भी हो, बसंत भी हो, बाप है ज्ञान का सागर, उनसे तुमको रत्न मिलते हैं। यह ज्ञान रत्न है, जिन रत्नों से वह रत्न भी तुमको ढेर मिल जाते हैं। नवी पॉइंट, सारे विश्व की बादशाही तुम सेकंड में ले लेंगे। बाप कितना सहज युक्ति बतलाते हैं। बाप ज्ञान योग के अस्त्र शस्त्र देते हैं। दसवीं पॉइंट, गीता में भी है भगवान वाच, विनाश भी देखो, स्थापना देखो, साक्षात्कार हुआ ना, यह साक्षात्कार अब अंत में होंगे। धारणा के लिए मुख्य सार पहली पॉइंट, स्वयं में ज्ञान रत्न धारण कर रूप बसंत बनना है। ज्ञान रत्नों से विश्व की बादशाही की लॉटरी लेनी है। दूसरी पॉइंट, इस विनाश काल में बाप से प्रीत रख एक ही याद में रहना है। ऐसा कोई कर्म नहीं करना है जो अंत समय में पछताना पड़े या नसीब कूटना पड़े। वरदान आज बाबा ने दिया, सदा स्नेही बन उड़ती कला का वरदान प्राप्त करने वाले निश्चिंत विजयी निश्चिंत भव। स्पष्टीकरण, स्नेही बच्चों को बाप दादा द्वारा उड़ती कला का वरदान मिल जाता है। उड़ती कला द्वारा सेकंड में बाप दादा के पास पहुंच जाओ तो कैसे भी स्वरूप में आई हुई माया आपको छू नहीं सकेगी। परमात्मा छत्र छाया के अंदर माया की छाया भी नहीं आ सकती। इसने मेहनत को मनोरंजन में परिवर्तन कर देता है। इसने हर कर्म में निश्चित विजयी स्थिति का अनुभव कराता है। स्नेही बच्चे हर समय निश्चिंत रहते हैं। स्लोगन आज बाबा ने दिया, नथिंग न्यू की स्मृति से सदा अचल रहो तो खुशी में नाचते रहेंगे। ओम शांति।